Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Who's Who 2022। खास करके ये वीडियो बनाया गया है rrb ntpc cbt 2 के स्टूडेंट्स के लिए। बहुत ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन फ्रेम किया जाता है एग्जाम में, इस वजह से जो है इस वीडियो को स्पेसिफिकली आपके लिए बनाया गया है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Attorney general of India, currently attorney general of India जो है ये है के के वेणुगोपाल। बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन बना है तो जरूर ध्यान रखना। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भले ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन यहाँ से एक ट्विस्ट करके क्वेश्चन बनाया जाता है। जैसे chief justice of India currently जो है ये है एनवी रमना। ये क्वेश्चन बनता है एनवी रमना जो है करंटली चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, तो ये कौन से नंबर के चीफ जस्टिस है? ये बिल्कुल इस क्वेश्चन का सही जवाब बिल्कुल आपको कमेंट बॉक्स में देना है। एनवी रमना जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है ये कौन से नंबर के चीफ जस्टिस हैं ऑफ सुप्रीम कोर्ट, इसका सही जवाब कमेंट बॉक्स में देने की जरूर कोशिश करना। यहाँ से क्वेश्चन बिल्कुल पहले रेलवे ने पूछा है। चेयरपर्सन ऑफ लोकपाल, तो ये रिसेंटली अगर हम देखें रिसेंट ईयर में जो है लोकपाल जो है ये बेसिकली पोस्ट बनाया गया है। तो चेयरपर्सन ऑफ लोकपाल करंटली जो है ये है पिनाकी चंद्र घोष। नीति आयोग के करंटली सीईओ कौन है, तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार बना है। अमिताभ कांत जो है ये करंटली सीईओ है नीति आयोग के। Chief election commissioner of India, अभी रिसेंटली ही फिफ्टींथ शायद मई को इस उनका जो है नया अपॉइंटमेंट किया गया है, तो ये नाम बिल्कुल ध्यान रखना। श्री राजीव कुमार जो है इन्हें बनाया गया है new chief election commissioner of India. Currently revenue secretary कौन है, ये है तरुण बजाज। यहाँ से भी क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी करंटली कौन है, ये है डॉक्टर मनोज सोनी जो है ये करंटली चेयरपर्सन है यूपीएससी के। Controller and auditor general of India currently कौन है, ये है गिरीश चंद्र मुर्मू। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट है, बार बार यहाँ से क्वेश्चन बना है। तो controller and auditor general of India currently जो है ये है Girish Chandra Murmu. Solicitor general of India, वैसे तो बहुत सारे सॉलिसिटर जनरल हम अगर देखें तो इनके अंदर जो है काम करते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली एक पर्सन जो है इस सीट के लिए डेजिग्नेटेड किया जाता है, solicitor of solicitor general of India, तो ये जो है ये है Tushar Mehta. Chairman of finance commission, bar bar question बना है, नंद किशोर सिंह करंटली जो है ये चेयरमैन है ऑफ फाइनेंस कमीशन। और एक क्वेश्चन चेयरमैन जो है यहाँ से तो हमने डिस्कस कर लिया, ये कितना नंबर का फाइनेंस कमीशन है ये भी क्वेश्चन बहुत बार बना है, फिफ्टींथ है, सिक्सटींथ है, तो इसका भी सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। बिल्कुल ध्यान रखना जो आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है इस तरह क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, तो आपको एग्जाम के लिए अच्छा से प्रिपेयर अगर करना है तो ये सब बिल्कुल देख के जाना। जैसे इस बार का जो सेंसस आने वाला है ये कितने नंबर का सेंसस होने वाला है, या फिर इस बार का जो बजट आया था ये इंडिपेंडेंट इंडिया का कौन सा नंबर का बजट था, इस तरह क्वेश्चन काफी बार रेलवे में बना है, तो बिल्कुल इसे ध्यान आपको रखना है। और इन क्वेश्चंस का जो है सही आंसर बिल्कुल एक बार नेट में सर्च जरूर कर लेना अगर आपको पता नहीं है तो। आगे बढ़ते हैं। Principal secretary to prime minister, currently principal secretary to prime minister जो है ये है doctor Pramod Kumar Mishra. Registrar general and census commissioner, तो ये जो है करंटली विवेक जोशी है। ऑलरेडी रेलवे में क्वेश्चन बन चुका है, सेंसस कमिश्नर के बारे में पूछा गया है, तो सेंसस कमिश्नर करंटली जो है ये है विवेक जोशी, साथ में ये रजिस्ट्रार जनरल भी है। Chairman and CEO of railway board, obviously railway का एग्जाम है तो क्वेश्चन यहाँ से बिल्कुल बन सकता है, तो वीके त्रिपाठी करंटली जो है ये चेयरमैन एंड सीईओ है रेलवे बोर्ड का। Unique identification authority of India के सीईओ करंटली कौन है, ये है Saurabh Garg. Finance secretary currently कौन है, तो ये है टीवी स्वामीनाथन करंटली जो है ये फाइनेंस सेक्रेटरी है।
डायरेक्टर ऑफ सीबीआई, तो सीबीआई के करंटली डायरेक्टर कौन है? तो ये है सुबोध कुमार जायसवाल जो है ये करंटली डायरेक्टर हैं सीबीआई के। National security adviser of India, ये जो है अजीत डोभाल करंटली जो है national security adviser of India है, एनएसए करंटली ये है। कॉमर्स सेक्रेटरी करंटली कौन है? तो ये है बीवीआर सुब्रमण्यम करंटली जो है ये कॉमर्स सेक्रेटरी हैं। Director general of national security guard NSG के करंटली डीजी कौन है? तो ये है एम ए गणपति करंटली जो है ये डायरेक्टर जनरल है of national security guard. Video में आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात बता दें कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स बहुत ज़्यादा टफ हो रहे हैं समय के साथ साथ। अगर आगे चल के आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम फेस करने वाले हैं और खास करके अगर आपको मैथ के सेक्शन में या फिर कह सकते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के सेक्शन में अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो आज हम आपको रिकमेंड करना चाहते हैं ओसवाल पब्लिशर का ये book. This is one of the finest book which is available in the market. और खास करके इसका टॉपिक देखें तो यहाँ पे 44 टॉपिक्स को, अलग अलग टॉपिक्स को यहाँ पे कवर अप किया गया है। सारे ही टॉपिक्स को कवर अप किया गया है तो आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगा। और कोई भी अगर हम देखें जैसे नंबर सिस्टम अगर स्टार्ट किया जा रहा है तो पर्टिकुलरली चीज़ों को पहले अच्छे से समझाया गया है, उसके बाद जो है यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करने के लिए कुछ क्वेश्चन दिया गया है। तो कुछ एग्जाम्पल्स के साथ चीज़ों को समझाया गया है, फिर यहाँ पे आपको जो है कुछ प्रैक्टिस का सेक्शन दिया गया है। इसी तरह जो है अलग अलग जो है अगर हम देखें चैप्टर्स को यहाँ पे बहुत अच्छा से कवर अप कर दिया गया है। टोटल 44 यहाँ पे अलग अलग चैप्टर्स को कवर अप किया गया है। सारे एग्जाम्स में जो इतने भी एग्जाम्स अगर आज हम देखें तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में यहाँ पे मैथ पूछे जाते हैं। तो this is one of the finest book जिसे आप ले सकते हैं और मैथ या फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। आप चाहे तो डायरेक्टली इसे ओसवाल पब्लिशर के वेबसाइट से मंगा सकते हैं या फिर अमेजॉन से मंगा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो चलिए अब वीडियो के साथ कंटिन्यू करते हैं। Chief of national investigation agency, तो करेंटली चीफ जो है ये नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के ये है Kuldeep Singh. Director general of CRPF, तो करेंटली जो है डायरेक्टर जनरल जो सीआरपीएफ के हैं ये है कुलदीप सिंह। अगेन इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है क्योंकि प्रीवियसली हमने यहाँ पे डिस्कस किया था chief of national investigation agency के भी जो बेसिकली चीफ हैं ये है Kuldeep Singh. Chief of raw research and analysis wing, यहाँ पे रेलवे में रिसेंटली एक एग्जाम हुआ था जिसमें रॉ का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो बिल्कुल ध्यान रखना। रॉ बेसिकली अगर हम देखें तो ये एक्सटर्नल बेसिकली एजेंसी है, ठीक है, जैसे आईबी हो गया, ये इंटरनल जो है यहाँ पे हमारा जो है सीक्रेट एजेंसी है। इसी तरह रॉ जो है ये एक्सटर्नल जो है सीक्रेट एजेंसी है इंडिया का। तो chief of raw currently research and analysis wing के जो चीफ हैं ये है Samant Kumar Goel. Director of intelligence bureau IB के करंटली डायरेक्टर कौन है? अरविंद कुमार जो है ये डायरेक्टर हैं। Chief of narcotic control bureau NCB के करंटली जो चीफ हैं ये है Satyanarayan Pradhan. Surveyor general of India, ये क्वेश्चन बना था सीबीटी वन में बना था। सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया कौन है? तो है Naveen Tomar. Chief information commissioner currently कौन है? तो ये है mister Yashvardhan Kumar Sinha. Chairperson of national human right commission, तो ये है Arun Kumar Mishra. Leader of opposition in Rajya Sabha, question ये भी बनता है कि लीडर ऑफ हाउस कौन है इन राज्यसभा या फिर leader of opposition in Rajya Sabha कौन है? तो leader of opposition in Rajya Sabha जो है ये है Mallikarjun Kharge. Leader of house in Rajya Sabha ये करंटली पीयूष गोयल है।
Chief of army staff, currently chief of army staff जो है, खास करके ये तीन जो लास्ट हैं यहाँ पे डिफेंस के एग्जाम के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कभी कभी रेलवे के एग्जाम में पूछा जाता है। तो chief of sorry chief of army staff जो है ये currently lieutenant general Manoj Pande हैं। Chief of air staff currently जो है ये है air chief marshal V R Chaudhari. और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ जो करंटली है ये है एडमिरल आर हरि कुमार। और यहाँ पे करंटली अगर हम देखें तो कोई सीडीएस यहाँ पे अभी तक इन्हें भी अपॉइंट नहीं किया गया है, तो अभी उसको हमने कवर अप नहीं किया है। ठीक है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट पोस्ट हैं उनके बारे में यहाँ पे हमने डिस्कस किया, पर्टिकुलर कौन से पर्सन कौन से ऑफिस को होल्ड करते हैं डिस्कस किया। यहाँ से क्वेश्चन बिल्कुल आपको देखने मिल सकता है। वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और साथ में वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना। Thank you, all the best.